एक पुराने लिफापे से एक खुबसूरत फूल बनाएं इसके लिए पुराना लिफापा टेप, कैची, रंगीन कलम, फुट पट्टी वगेरा की ज़रूरत होगी सबसे पहले लिफापा लें और बंद सीरे से एक समकी पट्टी छोड़ कर मसावी लकीरे खीचे पूरे लिफापे की लंबाई तक ये लकीरे खीचे ये तमाम लकीरे बन जाएं तो कैची से लिफापे के दोनों सीरों को तराश कर अलग कर लें अब आप देखेंगे लिफापा दोनों तरब से खुला होगा लिफापे पर दो रंगीन टेप की पट्टिया चस्पा करें उपर लाल और नीचे हरी फिर कैची की मदद से तमाम लकीरों को काट लें काटते वक्त बस इतना ध्यान रखें कि उपर की एक सम पट्टी जो छोड़ दी गई है उसे नहीं काटना है अब ये एक तरह से जालर की तरह नजर आएगा इसे तवाजुन भी कहा जा सकता है देखिए पीछे से ये इस तरह नजर आएगा अब इसे खोल कर दाइलवी शक्विल बना दे आप देखेंगे के सारी पंखडिया फूल की पंखडियों की तरह फैल जाएगी अब दोनों सिरों को मिला कर टेप से चस्पा करें अब ये बिल्कुल फूल की तरह नजर आएगा जैसे डेहलिये का फूल अब इसे पलट कर पीछे गोन लगाए और इसे किसी एक कार्टशीट पर चस्पा करें ये बड़ा खुबसूरत फूल नजर आएगा